साथियों, थोड़ी दूर की खबर है, अर्जेंटीना। वहाँ नए राष्ट्रपति हावियर मिलेई का राज्याभिषेक हुआ। इनके जीतने के बाद मैंने हल्की सी चर्चा भी की थी कि कैसे दक्षिणपंथी सरकार हर जगह वापस आ रहे हैं, वामपंथ का सफाया हो रहा है। वैसे जो वामपंथ है वो वास्तव में वामपंथी नहीं है, इसी पूंजीवादी व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, लेकिन जनता को थोड़ा सा आर्थिक राजनीतिक सहायता देने के नाम पे वो बातें करते हैं, इसलिए उनको आज के समय में वामपंथ कहा जाता है। उनका जो राज्याभिषेक हुआ बड़ी धूमधाम से हुआ। Volkswagen blue blue Volkswagen car में हुआ है। उनके साथ पांच क्लोन डॉग डॉग्स के हैं, उन्हीं के द्वारा जो डिपिक्टेड जो उनकी छड़ी होती है उन पे उनके फोटो थे। उनके मंत्रियों में जो जस्टिस मंत्री हैं, मिनिस्टर ऑफ जस्टिस, उन्होंने एक महीने जेल में बिताए। नहीं, कोई बड़ी अपराध नहीं थे, इसलिए एक महीने का ही है। कुछ खास विटनेस देने के संबंध में उन्होंने एविडेंस को छुपाया था, इसलिए उन्हें एक महीना का मिला था। इनकी बहन भी एक मंत्री बन रही है, हेड ऑफिस सेक्रेटेरिएट, मंत्री का ही पद मिलेगा। वैसे इस तरह की जो घटनाएं घटती हैं, तानाशाही की चर्चा होती है जिनमें किम जोंग-उन का है, भारत में भी इस तरह की चर्चाएं होती हैं कि ये ऐसे लोग जब सत्ता में आते हैं बड़ी धूमधाम मचाते हैं, जितना पावर शक्ति का इजाद कर सकते हैं दिखाते हैं, उतनी जनता खुश होती है। तमाशा, ड्रामा, बोलने की क्षमता। और वैसे ही अर्जेंटीना में भी हो रहा है। इन्होंने हालांकि अभी उसकी चर्चा नहीं की है कि ये ब्रिक्स में आएंगे कि नहीं आएंगे, शायद आ भी सकते हैं। चुनाव के दौरान उन्होंने कहा था वो ब्रिक्स के सदस्य नहीं बनेंगे, वो अमेरिका के साथ पूरी तरह से मर्ज होने की बात कर रहे हैं। अपने जो मॉनेटरी यूनिट है उसको हटाकर अमेरिकन डॉलर लाने की बात कर रहे हैं। इसराइल को पूरी तरह समर्थन दे रहे हैं। इसराइल जो है जनसंहार कर रहा है फिलिस्तीन में, उसको पूरी तरह समर्थन कर रहे हैं। यानी ऐसे लोग हैं, भले ही चार साल के लिए पाँच साल के हैं, देश जो भी जिस हालत में था उसको पूरी तरह बर्बाद कर देने के लिए, उस समाज को खत्म कर देने के लिए, और उनके भक्त लोग तालियां बजाते हैं। सोचिए जरा, आप दुनिया में कहीं भी हो, आप वोट देने जाएं या ना जाएं, आप ऐसे लोगों की मदद किस खुशी में करते हैं? इसलिए कि बोल सकता है, जितना भी बकवास करे, जो मर्जी में बोलता रहेगा और आप तालियां बजाएंगे। चूंकि वह बड़े बड़े महलों में रहता है, दिन में तीन चार बार कपड़े बदलता है, मूर्खता की बात करता है और आप तालियां बजा रहे हैं।
ये नए राष्ट्रपति वहाँ कहते हैं, इस सब के बावजूद कि वह अर्जेंटीना को आज वर्ल्ड लीडर बनाएँगे। नशा सवार है और जनता के भी नशा सवार है कि अर्जेंटीना वर्ल्ड लीडर बन जाएगा। ब्राज़ील में वैसे ही है, पोलैंड में वैसे ही है। जेलेंस्की अभी मन थोड़ा ठंडाया हुआ है, पिछले एक महीने से उनकी फौज बुरी तरह हार रही है, नहीं तो वह भी खुलेआम घोषणा की थी कि पूरे यूरोप में उनकी आर्मी सबसे अधिक सशक्त है और उन्हीं की, उन्हीं का देश यानी यूक्रेन ही यूरोप का लीडर बनने लायक। देखते हैं क्या होता है, कहाँ फंसते हैं। खैर दोस्तों, जरा सोचिए, क्यों हम इतने मूर्ख हैं, इतने जाहिल हैं, क्यों इतने गंवार हैं, क्यों इन पाखंडियों के पीछे हम भागते हैं? ठीक है, हमारे भी ख्वाब हैं कि हम भी बड़े पोस्ट पे हैं, हमारे भी पीछे दस बीस पचास लोग चाकरों की तरह भागते रहे। हालांकि खुद गुलामी करते हैं वो पसंद नहीं, लेकिन हमारे अंदर गुलाम रहे यह चाहत है। खासकर मध्यम वर्गीय परिवार, छोटे छोटे जो पूंजीपति हैं, बीस पचास सौ मजदूरों को अपने साथ रखा हुआ है, जहां मजदूरों को लात मारते हैं वो बड़े पूंजीपतियों को के जाके पैर छूते हैं। क्या हम इस पाखंडपूर्ण जीवन से बाहर निकल सकते हैं? धन्यवाद दोस्तों।